Hello my all dear student. So हम लोग फ्रॉम this lecture video अपनी क्लास 11 के फिजिक्स को स्टार्ट करते हैं, जो कि कम्प्लीटली बेस्ड है CBSE के न्यू syllabus पे, जो कि इस साल दिया गया है 2021 में। इस syllabus के अकॉर्डिंग यूनिट वन चैप्टर यूनिट वन का chapter 1 है Physical World, जो कि पहले भी यही था, कुछ पोर्शन इसमें से कट किए गए हैं। Physical world ये इसका मतलब क्या होता है और ये चैप्टर ही क्यों हमारे क्लास इलेवेंथ के फर्स्ट चैप्टर में दिया गया है, क्या इसका इंपॉर्टेंस है। पहले तो आप लोग क्लियर हो जाइए कि इस चैप्टर से हमारा कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से कंपटीशन में कोई भी क्वेश्चंस नहीं आता है, लेकिन इस जब आप इस चैप्टर को पूरी अच्छी तरीके से समझ लोगे और या फिर आपके पास जो भी बुक अवेलेबल है उसमें आप पढ़ोगे तो आपको ये समझ में आएगा कि ये फिजिक्स इतना इंटरेस्टिंग क्यों है। Physical world इस चैप्टर का नाम दिया गया है कि इस Physical world में हमारे बहुत सारी एक्टिविटी होती है। वो मैक्रोस्कोपिक लेवल से हम माइक्रोस्कोपिक लेवल, छोटे से बहुत बड़े पैमाने की हम बात कर रहे हैं, और हर इवेंट क्यों होता है ये हम हमें सब कुछ ये फिजिक्स बताता है। With the help of concept of physics we can know that, physics के कॉन्सेप्ट से हम ये जान सकते हैं कि हम कब किसी सरफेस पे वॉक करते हैं तो हम इजीली वॉक कर सकते हैं, लेकिन कभी जब वो सरफेस कुछ डिफरेंट हो जाता है, लाइक अगर हम स्नो की ही बात करें या वहां पर तेल गिरा दे तो हम वहां पर स्लिप क्यों कर जाते हैं। ये फिजिक्स ही है जो कि हर एक्टिविटी को बताता है, हर इवेंट जो हमारे आसपास हमारे डेली लाइफ में घटित होता है ये फिजिक्स के थ्रू हम लोग जानते हैं। सो, ये सारे चीज को इस चैप्टर में एक्सप्लेन किया गया है। अगर हम साइंस की बात करें, जैसे आप टेंथ का एग्जाम दे दिए, टेंथ के एग्जाम में जाने के बाद अब हमारे पास स्कोप रहता है कि हम साइंस लें, आर्ट्स लें कि कॉमर्स लें। तो ऑफकोर्स ये इस वीडियो को वही लोग देख रहे हैं जो कि इलेवेंथ में साइंस को लिए हैं। तो अगर हम साइंस की बात करें तो ये हम मेन स्ट्रीम की बात कर रहे हैं कि इस साइंस को फिर physics, chemistry, mathematics and biology, ये all are the part of the science, जिसमें से हम लोग जो स्टडी करने जा रहे हैं which is all about the physics. अगर साइंस को डिफाइन करने की बात है कि ये साइंस क्या होता है, तो जैसा कि इस पीपीटी में भी डेफिनेशन दिख रहा है कि science is a systematic and organised attempt to acquire knowledge about the surrounding through observation, experiments and verification. ये साइंस ही हमारा है जिसके हेल्प से हम जो भी इवेंट हमारे आसपास हो रहा है उसको हम ऑब्जर्व कर, ऑब्जर्व, ऑब्जर्वेशन के प्रोसेस के थ्रू, कुछ एक्सपेरिमेंटल, एक्सपेरिमेंट करके और कुछ उसके वेरिफिकेशन प्रोसेस के थ्रू हम लोग उसके बारे में नॉलेज एक्वायर कर सकते हैं। So, uh, there are different methods of, uh, study of science या इवेंट को हम लोग बोल सकते हैं। बहुत सारे साइंटिफिक मेथड है। ये जो, ये जो साइंटिफिक मेथड दिख रहा है ये अप्लाई होता है हर के लिए, मीन्स वो केमिस्ट्री हो, फिजिक्स हो या बायोलॉजी हो। मैथमेटिक्स हम नहीं बोलेंगे because, uh, mathematics is what it is the tool, you can say that कि ये, ये जो मैथमेटिक्स है इसको केमिस्ट्री भी यूज करता है, फिजिक्स भी यूज करता है, बायोलॉजी भी यूज करता है अपने लॉ को प्रूफ करने के लिए, अपने लॉ को एक्सप्लेन करने के लिए। लेकिन केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी ये सारे, अ, साइंस में स्टडी करने के लिए ये मेथड है। अगर जैसे हम लोग को कुछ भी काम करना है तो एक सर्टेन मेथड होता है। जैसे अभी, अभी हम लोगों को ड्यूरिंग दिस कोविड पीरियड अभी मेथड हो गया है कि हम लोग बाहर जाएं घर से तो फेस पे मास्क लगा दें, लाइक that. तो यहाँ पर भी साइंटिफिकली कोई चीज को स्टडी करने के लिए उसका जो मेथड होता है उसको हम लोग बोलते हैं साइंटिफिक मेथड। ऑफ कोर्स हम लोगों को इसके बारे में डिटेल में नहीं जाना है, बट हम बता जैसे कोई चीज को हम लोग थियोरेटिकली स्टडी करते हैं। आज हम बोले थे अभी कुछ देर पहले इस पीपीटी में कि मैथमेटिक्स को हम लोग यूज करते हैं इन ऑल साइंसेस, तो ये मैथमेटिकल मॉडलिंग हुआ। अगर किसी भी इवेंट को, जैसे आइंस्टाइन का नाम सबने सुना है, बहुत मतलब एक उच्च स्तर के ये वैज्ञानिक थे, लेकिन इन्होंने कोई भी एक्सपेरिमेंटल नहीं का, काम किया है। जितना भी इनका वर्क है सब इस मैथमेटिकल बेस्ड है, सब उन्होंने मैथमेटिक्स के हेल्प से अपना रिसर्च को अंजाम दिया है। वैसे ही है, and, uh, there are, these are the five different scientific method. Uh, several in, uh, the first one is several interrelated steps are involved in scientific method. Some of the most significant steps are as follow. These, they are the four, four. They are the four scientific method. First one is observation, second is reasoning, third is mathematical and fourth one is theoretical. यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है experimental. This is also one of the scientific method. Now अब हम लोग आ जाते हैं फिजिक्स, जो कि हमारा, अ, मेन, अ, यही टॉपिक है, इसी के बारे में हम लोगों को पढ़ना है फिजिक्स के बारे में इस लेक्चर वीडियो में।
What is physics? ये फिजिक्स है क्या? अगर हम इसको शब्दों में बांधने की कोशिश करें, अगर इसको हम एक सेंटेंस देना चाहें तो हम बोल सकते हैं कि physics is the branch of science. Physics एक साइंस का ब्रांच है dealing with the nature and natural phenomenon, dealing with the nature and natural phenomenon. इस, इस, इस सेंटेंस के थ्रू हम लोगों ने फिजिक्स को डिफाइन किया। और अगर हम दूसरे बहुत एक्साइटमेंट स्टेट में अगर फिजिक्स को डिफाइन करना चाहें तो हम लोग बोल सकते हैं कि फिजिक्स वो है जो हमें बताता है कि दिया कैसे जलता है। फिजिक्स वो है जो हमें बताता है कि जब भी किसी भी प्लांट से कुछ फ्रूट्स अगर टूटता है या कोई भी चीज को जब हम ऊपर फेंकते हैं तो वो नीचे ही क्यों आता है। फिजिक्स वो है जो हमें बताता है कि जब सोप बबल बनता है तो उसमें बहुत सारे कलर क्यों दिखते हैं। फिजिक्स वो है जो हमें बताता है कि रेनबो क्यों बनता है और इसमें ये सेवन कलर ही क्यों दिखते हैं। एक एंड पे रेड और एक एंड पे वॉयलेट क्यों रहता है। फिजिक्स वो सब्जेक्ट है जो आप मौत का कुआँ मेला जब जाते हैं तो देखते हैं तो ये बताता है कि क्या ऐसा होता है कि इस मौत के कुआँ में car, bike, two wheeler, four wheeler run करता है और गिरता नहीं है। फिजिक्स वो है जो ये बताता है कि हम, अ, स्नो पर ही, अ, स्केटिंग, आइस पर ही स्केटिंग क्यों कर सकते हैं। फिजिक्स वो है जो हमें थंडरिंग और लाइटनिंग के बारे में बताता है। फिजिक्स वो है जो जब, अ, पत्तों पे बारिश की बूंदें आती है तो वो, अ, गिरती नहीं है, उस पर रुक क्यों जाती है और उसका, अ, शेप सर्कुलर ही क्यों होता है, स्फेरिकल ही क्यों होता है। ये सब, अ, कारणों का जो हमें, अ, आंसर है वो फिजिक्स के थ्रू ही मिलता है। और इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चंस है, चूँकि हमारे पास, अ, उतना ऑप्शन नहीं है यहाँ पर शो करने का, बट आसपास अभी हम जो बोल रहे हैं ये साउंड कैसे आउट निकल रहा है, आप इस साउंड को सुन कैसे पा रहे हैं। So there are lots of question जिसका आंसर हमें फिजिक्स के थ्रू मिल सकता है। So you can now, uh, understood, आप ये समझ सकते हो कि फिजिक्स कितना इंटरेस्टिंग है, कितना मजेदार है। और आप अगर इसको इस गहराइयों से समझोगे तो रियली में आप इस फिजिक्स को एंजॉय करने लगोगे और फिजिक्स तब हमारे लिए इजी हो जाएगा। फिजिक्स के अगर इस स्कोप एंड एक्साइटमेंट की बात की जाए तो देयर आर डिफरेंट पार्ट्स। जो सबसे पहले फिजिक्स आया था वो था अबाउट दी, वो था क्लासिकल फिजिक्स, जिसको ग्रेट साइंटिस्ट न्यूटन्स ने दिया था। और इस पे, अ, इसके भी डिफरेंट पार्ट्स हैं like mechanics, electrodynamics, optics, thermodynamics, all these are the part of the फिजिक्स मैकेनिक्स हम लोगों को अभी क्लास इलेवेंथ में पढ़ना है। ये इलेक्ट्रोडायनेमिक्स, ऑप्टिक्स ये हमारे क्लास ट्वेल्थ का पार्ट है। थर्मोडायनेमिक्स भी हमें इलेवेंथ में पढ़ना है। क्वांटम फिजिक्स में हमारा क्वांटम फिजिक्स है एक, एक मॉडर्न फिजिक्स है। ये सब क्वांटम फिजिक्स और मॉडर्न फिजिक्स के बारे में भी आप लोग ट्वेल्थ में पढ़िएगा। ये और भी बहुत सारे पार्ट हैं हमारे फिजिक्स के। क्लासिकल फिजिक्स जो होता है वो मैक्रोस्कोपिक लेवल पे जो भी इवेंट है उसके बारे में जितना भी डिस्कशन है, that means behaviour of bodies and their effect on the environment, they subject to external mechanical force. ये जो हम लोग स्टडी करते हैं वो क्लासिकल मैकेनिक्स के मैकेनिक्स पार्ट में आता है। अगर इलेक्ट्रोडायनेमिक्स की बात करें तो इसमें electric field, magnetic field, charges का प्रोडक्शन, ये सब के बारे में हम लोग जानते हैं। सिमिलरली ऑप्टिक्स में हम लोग लाइट के बारे में पढ़ते हैं। Thermodynamics dynamics is all about the heat. Quantum mechanics में बहुत माइक्रोस्कोपिक लेवल में हम लोग जब स्टडी करना है तो ये, ये है हमारा क्वांटम मैकेनिक्स का पार्ट्स। और मॉडर्न फिजिक्स में laser light, wave particle, dual nature, ये सब हम लोग मॉडर्न फिजिक्स में पढ़ते हैं। और तो और अभी जो इंजीनियरिंग भी है वो भी इंजीनियरिंग जो बीटेक हम लोग कर रहे हैं, electronics and communication, triple E, बहुत सारे ब्रांचेज होते हैं। उसमें से अभी जो सारे आईआईटी ने स्टार्ट कर दिया है बीटेक इन इंजीनियरिंग फिजिक्स। और ये मतलब BTech in engineering physics means what, this is the content of all the engineering. That means you can say that कि अगर इंजीनियरिंग फिजिक्स में कोई बीटेक कर रहे हो तो उसके पास स्कोप अपॉर्चुनिटी ज्यादा है। उसके बाद अगर हम बात करें कि फिजिक्स का रिलेशन क्या है दूसरे सब्जेक्ट के साथ, तो ऑफ कोर्स फिजिक्स के सारे लॉ को हम मैथमेटिक्स के हेल्प के थ्रू एक्सप्लेन करते हैं। एटॉमिक फिजिक्स, थर्मोडायनेमिक्स फिजिक्स के थ्रू फिजिक्स रिलेटेड है केमिस्ट्री से, बायोटेक्नोलॉजी के थ्रू यहाँ पर बायोलॉजी से, और एस्ट्रोनॉमी से भी physics, all subjects, physics is everywhere. Okay, physics is everywhere, ये सारे सब्जेक्ट से रिलेटेड है हमारा physics. Physics in relation to technology and of course society. Physics आप हम ये बोल सकते हैं कि जितना भी इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी है, these are the applications of the physics. और जो भी एप्लीकेशन बनता है, होता है, वो ऑफ कोर्स वो सारा उसका यूज कौन उठाते हैं? हम सोसाइटी में हैं, हम सोसाइटी में यूज करते हैं। लाइक अगर टेक्नोलॉजी ने with the help of physics aeroplane दिया तो हम लोग उसे यूज करते हैं। टीवी है, लैपटॉप है, ट्रेन है, प्रिंटर है, इंटरनेट है। There are lots of application of technology and of course technology जो है वो with the help of physical law, physics, ये सारे एप्लीकेशंस बनाते हैं। ये हमारे कुछ ग्रेट फिजिसिस्ट है, लाइक ये हमारे सबसे पहले Newton sir, Galilean, Einstein, Albert, Newton's, means there are lots of scientist जो कि फिजिक्स के वर्ल्ड में अपना कंट्रीब्यूशन दिए हुए हैं। ये रिसेंटली है हमारे जिम पेबल्स, डिडियर एंड माइकलसन, जो कि 2019 में इन्होंने नोबेल प्राइज विन किया है। और किस सब्जेक्ट पे इनको मिला है? तो evaluation of the universe and earth place in the cosmos के फील्ड में इन्हें मिला है। अब अगर हम बात करें नेचर ऑफ फिजिकल लॉ, अगर नेचर ऑफ फिजिकल लॉज के बारे में हमारे, हमें जानना है तो बस एक ही वर्ड को याद कीजिए, वो है कंजर्वेशन। कंजर्वेशन जिसका मतलब है संरक्षित, मतलब कि कोई भी जो है एनर्जी है वो ना ही क्रिएट होता है और ना ही डिस्ट्रॉय होता है, बस वो one form to another form में ट्रांसफर होता है, चेंज होता है। और ये जो कंजर्वेशन है वो फिजिक्स के हर लॉ में अप्लाई होता है। The physical quantity that remains unchanged in process are called conserved quantity. Some of general conservation law in nature include the law of conservation of mass, energy, linear momentum, angular momentum, charge, parity, etc. So this is, uh, all about the physical world. In our next lecture video, we will discuss about the second chapter, that means, uh, on, on the, um, वो है हमारा unit and dimension पे. And, um, so thank you so much for watching this, and we will start our chapter 2 in next lecture video. So have a nice day. Thank you so much.